यह जो आप structure देख रहे हैं यह हमने किसके लिए यूज किया है मैं आज आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी so welcome to all of you मैं आरती और आपका मेरी इस वीडियो पे स्वागत है और मैं हूं सामन्स फाम से बात कर रहे है यह जो आप structure देख रहे हैं यह यह लगाया हुआ है यह हमने मैंने बीच में एक वीडियो शेयर किया था आप से देखो कि हमने कैसे यह लगाए है तोनली देखो यह लगाई है ना यह लगाई है तोनली के बेल जैसे यहां से यहां से यहां से चली है यह पूरा एरिया पूरा ऐसा भर जाता है तो इसके लिए बेल के लिए इस structure को ऐसे बनाया देखो और यह बेल इस वैसे चल रहे है यहां पर रिपेरिंग का काम चलू है तो मैं आपको बताते हैं कैसे रिपेर किया जा रहा है तो एक उधर है एक एक यहां पर यहां पर यहां पर इसे इसे इसको भी आज रिपेर कर रहे है यह हां से इसे देल है इस पर चड़ाता है और ऐसा यह वायर लगी लेजर इसे इसको आज यह रिपेरिंग का काम हो रहा है तो मैं कुछे लगा क्यू नहीं आज आपको यह दिखाओं कि आज क्या काम हो रहा है क्या खेटते इसे दोपेर के भी चार वजय है मौसम देखो कितना तेंपरेचर 35 है बारिश लगता है शुरू होगी लेकिन रोज ऐसा लगता है कि बारिश आईगी लेकिन बारिश आ नहीं रहा है मुझे लगा कि सब बारिश के पहले की काम है कि एक बार वानसून शुरू हो गया तो जहर ज्यादा बारिश हो तो कि कुछ काम नहीं हो तो इसके पहले की जो काम है हो मैं आप से शेयर करें और यह हमारे देख रहे है कि खुलचन है हो गया है कौन सा सड़ है इस बार अच्छी तो ओंडली आनी चाहिए सो यह देखो खुलचन रिपेर कर रहे है इन दोनों की कारण मेरे खेट का काम हो रहा है उन्हें तो ऐसी पड़ा रहता है पुलचन सब काम देखते हैं गाय का गठा बनाया उन्होंने अभी मुर्गी का जो है वो भी फुलचन देखने वाले तो यह हमारे हां जो क्वार्टर से महां रहते हैं यह जो दिख रहा है यह वाय को दे देंगे आज मैंने सोचा कि आपको बताओं कि आज क्या खेट पे काम हो रहा है वैसे एवरी डे जो काम होता है वह मैं एक दिन पहले रिकॉर्डिंग करती हूं और नेक्स दे आपको आपके साथ शेर करती हूं काम तो दिन भर चलता रहता है मैं बनाती हूं दस मेट की वीडियो और आपसे शेर करती हूं सब्सक्राइब आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा तो तेंक यू बनाती हूं stay safe, stay healthy, take care, good bye